आप लोग को बहुत फाइदा होगा आप लोग सुने होंगे देवताओं रहने का जगा कहा रहता है देवताओं? मंदिर के अंदर कहा? उसी जगा का नाम क्या है? देवलोक कहा रहता है देवताओं? देवलोक में रहते हैं चड़ देवलोक है कितना देव लोग है? च्छ देव लोग है उसी च्छ देव लोग में ही देवताओं रहते हैं हम लोगों के लिए सबसे नजदीक देव लोग है चातु महाराजिक क्या नाम है? चातु महाराजिक देव लोग इसके बाद थे ताव तिंस देव लोग तावतिंस, क्या है? तावतिंस, इसके बाद याम देवलोग, कौन सा देवलोग? याम, इसके बाद तुसित देवलोग, कौन सा देवलोग? तुसित, इसके बाद निम्मान रती देवलोग, क्या? निम्मान राती इसके बाद परनिम्मित वसवात्ती देव लोग क्या नाम है परनिम्मित वसवात्ती वो उदेर चे खताम इसके बाद है ब्रह्म लोग ब्रह्म लोग है पंद्रा कितना है पंद्रा पंद्रा ब्रह्म लोग है देव लोग छह, मिलके 21, 21, ब्राह्म तता देव लोक रहने का वर्ल्ड लोक कितना है, 21, उसमें से 15 जगा पर रहता है कौन, ब्राह्म लोक, ब्राह्म मतलब दारती पर रहते समें बहुत ध्यान करके, माइत्री ध्यान करके, ब्राह्म चारी पालन करके, मरने के बाद उन लोक वहा जनाम लेते हैं, और लोक होता है, बहुत पुन्य करके, बहुत बहुत पुन्य करके, सेवा करके, दुसरों को मादद करके, दुसरों को ग्यान बताके, उन लोक भी ध्यान करते हैं, लेकिन ब्राह्म लोक जैसा नहीं, उन लोग इद्धियान करके, इसके बाद उन लोग जाता है चह देव लोग में, कहां पर जाता है, चह देव लोग में, और लोग है, उन लोग भी पुन्य करते हैं, उन लोग भी बहुत पुन्य करके, लेकिन देवताओं जैसा पुन्य नहीं करते हैं, उससे खम पुन्य करक दर्ती पे जनम लेता है उन लोग का नाम क्या है मानुष्य, मानव आप लोग ये तीन जगा सिर्फ पुन्यवान लोगों को जनम लेने का जगा है बाकी जगा पुन्यवान लोगों के लिए नहीं, बाकी जगा कहा है नरक पाप करने वाल लोगों के लिए जगा और एक जणा में जानवर जणा खीडा, मकोडा, माक्की, चिडिया, जानवर, पासू ये सब जगा पे जणा में लेता है पाप करने वालोग और एक जगा है भूत प्रेतों के पास बूत पेतों के पास जनम लेके क्या काते पीते हैं तुप, काकार पेकाना, खून जो मारे हुए कोई जान और मारने काथ सड़ जाता है ना, वो ही चुसके जीवन भी ताते हैं कौन? बूत पेत लो उसी जगा में भी पुन्ने करके जाना पड़ता है ना ध्यान करके जाना पड़ेगा पाप करने वाल लोग जाता है अभी बताए वरतमान बहुत सारे लोग मरने के बाद उपर जायेगा या नीचे ब्रहमलोप में जायेगा ना देवतां के पास जायेगा नारक वहाँ नहीं है नारक यहाँ है नीचे है वहाँ नारक रहेगा वहाँ नारक रहेगा तो हम लोग जल जाएगा उसी नारक का गर्मी से तो आप भी बता है बहुत सहरे लोग मरने के बाद वहाँ जाएगा यहाँ जाएगा नीच है ना, इसे तो बोलना चाहिए हमारा दादा क्या होगे, दादा चला गया है लोग कैसे कहता है दादा, उसे चला गया इसे बोलता है, जूट है क्यूं? क्यूंकि अगर उपर जाना चाहिए तो, बहुत बुन्य करना पड़ेगा ना मुंकिं है जाना तोड़ा भी पाप नहीं करना चाहिए जो मारे हुए लोग जूट नहीं बोलते थे, क्या? जूट बोलते थे कभी-कभी हत्तेयां भी किया गाली कितना दिये होंगे दान कभी दिया नहीं होगा ऐसे रहे के कभी दिहान किये हैं कि, कभी दिहान किया ही नहीं होगा, ऐसे रहे कि, कैसे जा सकता है, इसलिए देखिए, एक महान पुरुस हैं, उनके बारे में आप लोग सुनिए, आप लोग उनके बारे में जानते हैं, उनका नाम है, इंद्र, क्या नाम है, जानते हैं, कौन-कौन जान देव लोग में रहता है हम बता है ना कितना देव लोग है उसमें सबसे हम लोगों का नजिदीक में दो देव लोग है पहला है चातुम महाराजिक दूसरा तावतिंस क्या क्या नाम है चातुम महाराजिक तावतिंस फिर बता है चातु महाराजिग क्या इसके बाद तावतिंस ये दोनों देवलों का मुख्या वो है कौन इंद्र एक दिन एक देवता बगवान बुद्ध के पास आया आ करके वो देवता नहीं देवता नहीं लिच्चवी लोग कहा रहते थे वाइशा आली में कहा रहते थे वाइशा आली में लिच्चवी लोग रहते थे लिच्चवी राजकुमार लोग राजकुमार लोग बगवान बुद्ध के पास आ के पूछ रहते देवताओं के बारे में इंद्र जी के बारे में बगवान बुद्ध जी इंद्र जी का नाम हर जगा फैला हुआ है क्या आप उन इंद्र जी के बारे में बोल सकते हैं इसके बाद बगवान बुद्ध ने बताया आप लुद्ध तो सुनिये हम इंद्र जी के बारे में बता देंगे इंद्र जी का नाम है मगवा कहते हैं क्या नाम है? मगवा मगवा मतलब इंद्र जी का पिछले जनाम में वो मनुश्य लोग में था उसी से में उनका नाम माग है इसलिए उनको मगवा भी कहते हैं और एक नाम है इंदर जी को पुरिंदद क्या नाम है पुरिंदद मतलब खभी भी पाप नहीं किया आदर्श बन गया दूसर लोगों उनको देखने के लिए चुप से चुप से भी पाप नहीं किया इसलिए उनको पुरिंदद कहते हैं इसके बाद इंदर जी को कहते हैं सक क्या नाम है सक मतलब अच्चा से दूसरों को दान दिया वो उतना आमीर नहीं था फिर भी अच्चा अच्ची दूसरों को दे दिया कभी किसी के पास चपल नहीं तो चपल दे दिया घर ने तो घर बना के दिया पढ़ाई करने के लिए मदद किया खाने के लिए पहने के लिए दिया घर बना के दिया इसलिए उनको कहते हैं सक और एक नाम है वासव वासव मतलब गरीब लोगों के लिए निवास बना दिया पिछले जनाम में कौन? इंद्र जी इसलिए उनको वासव कहते हैं और एक नाम है इंद्र जी एगा सहसक सहसक क्या नाम है? सहसक मतलब हजार आखे हैं हजार आखे मतलब एकी बार हजार हजार चीज के बारे में सोच सकता है हम लोग सिर्फ एक चीज़ के बारे में सोचता है ना अगर हम लोग घर के बारे में सोचेंगे सिर्फ घर के बारे में घर के बारे में सोचते सोचते उसी समय दूसरा किसी के बारे में सोच सकता है क्या फिर वो हटा के सोचना पड़ेगा ना इंद्र जी को एकी बार हजार चीज के बारे में सोच सकता है इसलिए उनको सहसक कहते हैं और इंद्र जी का नाम है सुजामपती क्या नाम है? सुजामपती मतलब उनका पतिनी असुर कन्या है असुर नेता जी का बेटी है उसी आसूर बेटी का नाम है सुजा सुजा का पाति सुजामपति इसलिए इंद्र जी को सुजामपति कहते है इंद्र जी का पतनी का नाम क्या था देवी का? सुजा सुजा का पाति इसलिए सुजामपति तो बगवान बुद्ध ने बताया पिछले जनाम में इंद्र माग नाम से रहा कौन सी नाम से अगर हम ये इंद्र जी के बारे में बोल के आप लोगों को से कुछ प्राशन पूचेंगे तो एक एक बच्चा खड़ा करें कि जाब दे सकता है कौन कौन दे सकता है देहान से सुनेंगा तब ना पता नहीं कौन सी दुनिया में रहता है बोदगिया में है न आप लोग अभी बोदगिया में नहीं है अभी आश्रम में है संडी स्कूल में है देहान से सुनिये सबी लोग देहान सुनिये ने सुनने से आप लोग को गहटा आयाने का मतलब क्या है क्या नाम था पिछले जना मिंदर जी का माग उससे में क्या हो गया कौन है ये माग एक लड़का था ये लड़का को मन किया हम भी दुसरों को मदद करेंगी ये लड़का ने क्या किया एक दिन रास्ता पे जाते से में देखा गरीब एक आदमी का आदमी रहता है में एक माता जी अपना बेटा के साथ घर घर भे पुरा बारिस आ गया इसी प्रकार बारिस आने लगा पुरा घर बिंग जाता है क्योंकि नेवारी बिचा हुआ है नेवारी भी बिंग गया सब घर उन लोग बिंगते अंदर रहता है ये माग लड़का को दया आ गया नहीं हम मदद करेंगी इनको एसे करके अकेले अच्चा अच्चा नया नया नेवारी लाकर के पुरा घर बना दिया लबा के एक सबता गया अच्चा से घर बना दिया बहुत खुस हो गया मा और बेटा मा आशिरवाद की है बेटा तुमको बहुत धन्य हो पुंसु की रहो इसके बाद पुन्य करने वाले लोग दुख होता या खुस होता है माग किये हुए पुर्णे के बारे में सोचके बहुत खुश हुआ माग ने सोचा और हम कुछ करेंगे रास्ता पे जाते से मैं देख लिए रास्ता एक जगा पर गाड़ी जाता है रत जाता है घोड़ा का रात उस समेटा रत जाता है हमेशा रखे लोगों को परेशान क्यों गड़ा है हर जगा पे गड़ा इंद्र ने अकेले मेहनत किरके उसी गड़ा को बना दिया अभी इंद्र अमीर है क्या अमीर भी नहीं लेकिन उसका मन अमीर है बुद्धिमान है न इसके बाद और एक दिन जाते समय देख लिया गारीब लोग रहते थे उन लोग को कपड़ा नहीं है इंद्र खुद गारीब है वो मेहनत करके अपना पास चुका है क्या उसको कहता है पैसा जामा करता है चुटा है न चुका उसके अंदर उसको थोड़के उसका पैसा निकालके उसी पैसा कर्च करके उन लोगों कपड़ा दे दिया अब इंद्र क्या करता है दूसरों को मदद करता है कोई-कोई इंद्र का दोस्ता इंद्र को बता यारे पाग ले रहे तुझे को तेरे को पाग दिमाग करब हो गया क्या तुम्हारा पास पैसा था वो भी बिकारियों को दे दिया पागल लिया तुमको अराम से नोकरी कर सकता था जाके तुम जाके किसी का घर बना दिया अपने लिए जो घर में चावल था सब दूसरों को दे दिया करके उसका दोस्त उसको डाटने लगा इंद्र बताया नहीं मैंने जो कुछ किया सही किया है क्यूंकि मैंने जो कुछ किया उसके कारे मुझे आनंद है खुसी है माग ने बताया और हम करेंगे और करेंगे इसके बाद दीरे दीरे इंद्र का दोस्त लोग क्या क्या इंद्र को माग को मदद किया हम भी तुमको मदद करेंगे हम भी तुमको सहायता करेंगे एक मिस्तर जी आया मिस्तर जी आके बाद आया मेरे दोस्त माग तुम तो बहुत सेवा करता है दोस्तरों को क्या हमें भी जगा है माग बता है क्यों नहीं आओ मेरे दोस्त तुम भी हमें मदद करो इसके बाद वो मिस्तिर जी फ्री यानकी निस्सुल्क विना पैसा ले करके इंद्रों को मदद करता है दुस्तरों का कल्यान के लिए और दोस्त लोग मिल गया लंबा दस लड़का लोग एक अटा हो गया कितना लड़का लोग आज कल पचास लड़का भी मिल गया तो क्या होता है पता है एक आज आएगा हम लोग सेवा करेंगे इसके बाद दूसरा बत है हाँ हम लोग भी सेवा करेंगे सेवा करने का मन से आज कल लोग कुछ काम सुरू कर देगा, इसके बाद कोई लोग पैसा देगा, आप लोग अच्छा काम करता है, हम लोग भी मदद करेंगे इसका लोब आ जाता है लोब आने के बाद दिकाता है, हम लोग स्कूल चलाते है हम लोग ये ये काम करता है तुम लोग पैसा दो एसे करीके पैसा लूटता है दूसरों से आज कल ऐसे होता है कि नहीं बहुत जगाँ पर देखी उसी समय में लोग दस बच्चा मिल के किया है आज कर दस बच्चा करका कर सकता है क्या दस लड़का को सोची भी नहीं सकता है इसके बाद इंलोग क्या किया जागा जागा पेड रोपने लगा क्यों पेड रोपता है ओक्सिजण हवा और स्वस्त एवाम पर्यावरण का पारिश उद्धता के लिए पेड पौदा जागा जागा पे रोपने लगा आज गलो पेड़ बहुत रुपता है या काड़ता है काड़ता है अगर इदर आस्रम अगर आज नहीं है तो ये नीची नीचे सारे डांगी आज तक क्या हो जाएगा? चन हो जाएगा अब लोग देखें बाकी आम का पेड़ो में इचना नीचे आम का डांगी हैं, क्या? काताम, कोई प्यार नहीं करता है पेड़ पाउदा को जो पेड़ पाउदा उभी लूट के जा रहा है, चुला में खान बनाने के लिए, है न? इसके बाद उन लोग देख रहेते, एक नादी हैं, उसी नादी में पूल नहीं है इन लोगों ने बहुत मेहनत करके, एक पूल बना दिया इसके बाद इन लोग सोच रहेते, ठीक है, हम लोग और क्या किरेंगे? इसके बाद बताया, हम लोग दूसरा लोगों को घर बना के देंगे, मिस्तिरी भी है लिवर भी है आइडिया बताने वाले माग भी है, इन लोग मेहनत करके, दूसरा दूसरा लोगों को घर बना के दे दिया घर बना के देने के बाद क्या, आप लोग जानते उन लोग, खुद दीन राथ मेहनत किया, उन लोग को salary मिलता था महीना में, सरकार दे दिया था, कुछ नहीं, आज कल, सरकार से तोड़ा पैसा कम मिलने लग गया तो तुरांत strike करता है ना लोग, teacher लोग भी strike करता है ना, हम लोग पढ़ाएंगे नहीं बच्चा लोग को, हम लोग पैसा नहीं मिला या कम मिला इसा करगे, इन माग दूसरा बच्चा लोगों को बुला के पढ़ाया, free, दिल से पढ़ाया, सब कुछ पढ़ाया, इसके बाद उन लोग बात चीत कर रहे हैं थे, और हम लोग क्या करेंगे, एक दोस्त बताया, माग, मेरे दोस्त, ये रास्ता पे बहुत सारे लोग दूर से आता है, ठाक के आता है, लेकिन इसी रास्ता पे किसी को पानी पीने का जगा नहीं है, क्या बना दिया, चपा कर नहीं था उस समय, एक कुवा बना दिया, कुवा बना के बाल्टी रख दिया, उस समय जो को याता है, कुवा से पानी लेकर, पी के मूँ दो के, अराम से जाता है, खुसी मन से, फिर क्या क्या, अभी हम लोग क्या करेंगे, जगा जगा पे उन लोग मेहनत करें, के खुवा बना दिया, जगा जमा इदर एदर एक कुवा, उदर एक कुवा, उदर एक कुवा, ऐसा जिस जगा पे ज़रूरत है वहाँ पे, इसके बात इन लोग बाचित कर रहे हैं, तो और हम लोग क्या करेंगे, फिर उन लोग को मन में आ गया, इसी जगा से लोग आता है, आराम करने का जगा नहीं है, इसलिए हम लोग एक धर्मशाला बना देंगे, ऐसा करेंगे उन लोग हर एक मोड मोड पर, सुन्दर धर्मशाला बना दिया, सुन्दर धर्मशाला बना दिया, सब लोग आराम करता है, विना ठक के जाते समय कुवा है आराम से पानी पिये के मोद हो के चल जाता है पुन्य देता है अभी इन लोग और खुस हो गया कौन? ये दस लड़का इसके बाद अभी इन लोग इतना काम करने के कारण हर जगा इन लोग का नामी नाम हो गया हर जगा इन लोग फैल गया बहुत सारे लोग इन लोग के अच्चा बोलने लगा इन लोग को देखने में हाँ बगवान आ रहा है, बगवान आ रहा है एससे लोग बोल रहे थे क्योंकि ये दस लोग मिल करके दुसरों का आखों का आसु पोचने लगा इसका मतलब क्या है दुसरों का दुख हटाने लगा एसा बहुत प्रयास करके इन लोग काम करते समय पुरे भारत में इन लोग फैल गया फैलने के बाद कौन तो चुगली किया राजा के पास जहां की क्या चुगली किया है महराज गुंड़ दस गुंड़ है बहुत डेंजरस है उनलों का प्लैन है महराज उनलों जवान है यावण है जवान दस लड़का है उसका मुक्या है माग महराज एक क्या कि रहे जाकर कि चुगली किया राजा के पास क्या बोल दिया है महाराज खतरना दस गुंडा है उन लोग आप खा राज्य को खबचा करने के लिए तेयार अभी महाराज सुनिए हर जगा के लोग उनके पाक्षा में है सबी लोग उसका प्रसंद करता है क्योंकि वो गुस्ट दे के लड़ाय करे के तलवार से दूसरों का मान जीत लिया महाराज आपका सासन खतम महाराज क्या किया विश्वास किया विश्वास किया चुगली करने पर कोई विश्वास नहीं करता है क्या महाराज ढर गया जल्दी मेरा सारे सेना को भेज दो पांसो सेना को भेज दिया पांसो भेज के दस आदमी को पकड लिया उन लोग उसी समय भी एक रास्ता बना रहा था पांसो जल्ग जाकर उसको दस लोग को पकड लाया ला करके बहन दिया बता आया उन लोग को बोलने के कोई जगा नहीं दिया महाराज बताया तुम लोग मेरा राज्य पर कपचा करने के लिए आया ना अब तुम लोग को मालुम हो जाएगा इलोक गाड़ दो, घरधन तक, दस लोगों क्या किया? गड़ा करके, घरधन तक गाड़ दिया, अभी उपर क्या है? सिरिफ मोड़ी है, सीर, इसके बाद बता आया मेरा मंगल हस्ति को बुलाऊ, मंगल हस्ति मतलब राजा का हाती राजा का हाथी लंबा चोड़ा है बहुत बड़ा इधर का हाथी देखें तो इधर रास्ता पे आता जाता है मटका उससे कम सकम तीन गुना बड़ा है राजा का हाथी ये तो चोटा मोटा जात के हैं ये नीच जात के हाथी है वो हाथी लोग एकदम सद्धन्त बलवाने तो ओ हाथी को बुलाके आग्या दिलाया ये दस लोगों का मूड़ी एकदम चुरादू हाथी का पैर से पुरा मूड़ी एकदम क्या होना चाहिए मसाला होना चाहिए उसी प्रकार इस इस दस लोग का मूड़ी बनादू इंद्र जी अपना दोस्त लोग निमांतरन किया मेरे दोस्त अभी हम लोगों का बाते सुनने वाले कोई नहीं है चिंता मत करो हम लोग जो कुछ किया पुन्य किये हैं इसलिए हम लोग को कोई दुख कोईने का कुछ खारण है यह नहीं है इसलिए मेरे दोस्त आप लोग का मन में इसी राजा के उपर गुसा है तो तुरंध हटा दिजी कोई भी राजा पर गुसा मत करना माइत्री करिए राजा पर माइत्री करिए हम लोगों के बार में जो चुगली किया उन लोगों को भी माइत्री करिए आने वाले हाथ को भी माहित्री करिए खबी किसी पर गुस्वा मत करिए अभी कौन है इसका मुकिया माग, इंद्र अभी मुकिया का बात सबी लोग सुनना तो पड़ेगा सबी लोग बताए, जे मेरे दोस्त हम लोग उसी प्रकार ही करेंगे माइत्री करने लगा हाथ या गया आ करके पैर उठा आया उठा के माग का सीर पराकने के पहले हाथ ही फिका गया चिलना के भाग गया फिर राज जाने बाता क्या वापस कर दो फिर हाथ के बुला के हाती नजदी का के इंदर जी का चेहरा देखने के बाद, फिर चिला के भाग गया, फिर हाती के बुलाया, फिर इंदर जी का चेहरा देखना, फिर हाती चिला के भाग गया, सोचा, ये हाती का कुछ बिमार है, दूसरा हाती के बुलाओ, इसके बाद दूसरा तीन हाती के बु बता दो, तुम मंत्र बोलता है की नहीं? तुम्हारा पास मंत्र है की नहीं? बता है महाराज. जी, मेरे पास मंत्र है. क्या? तुम्हारा पास मंत्र है? बता दो क्या है तुम्हारा पास मंत्र? मेरा मंत्र का नाम है माइत्री. महाराज आप मेरा गल्ला काट दिया तब भी आपके साथ हम दुस्मनी नहीं रखेंगे हम माहित्री करेंगे क्या? तुम लोग माहित्री करते हो तुम लोग मेरा राज्य को खब्ज़ करने के लिए प्लैन ही बना रहे ना नहीं महाराज हम लोग दुस्तर लोगों को सेवा कर रहे थे पूरा कहानी बता है महाराज हम लोग इतना सारा रास्ता बनाया इतना सारा पूल बनाया इतना सारा घर बना दिया पेड़ पाउदा गिन नहीं सकता है उतना सारा पेड़ पाउदा रोब दिया इतना सारा हम लोग कुवा बना दिया इतना सारा धर्मशाला बना दिया महराज हम लोग ये सब कुछ कर लिया दुस्तरों का कल्यान के लिए महराज एक दम वे से होगा क्या जो चुगल खोर लोग को बुला है इसा ही बोल रहा है जी महराज इसा ही है महाराज माफी मांग लिया उन लोग निकाल दिया निकाल कर उन लोगों को पूरा विवास्ता बना दिया ठीके बच्चे मेरे तरफ से आप लो जो कुछ करना है सारे चीज़ का खर्च हम दे देंगे किसने बताया महाराज बताया अंत में महाराज इंदर जी को अपना सेनापती जगा पर रख दिया रख के बताया तुम को जो करना है करलो तुम को राज्य भी चाहे तो राज्य भी दे देंगे तुम तो बहुत महान है ऐसा करके बहुत पुन्य किया है और इंदर जी के पास साथ गुन था कितना गुन? साथ गुन ये साथ गुन के साथ पुन्य करने के बाद ये मागह देवताओं का मुखिया बन गया इसका मतलब देवताओं की जानाम अपने आप प्राप्त होता है वो भी कोई कारम के आदा हर पे होता है ना देखिए ये साथ गुन क्या है आपको हम बताएं ने एक मिस्तर जी के बारे में बहुत पुन्य क्या है वो मिस्तर जी को वर्तमान में माना जाता है एक नाम से आप लोग जानते हैं वो है विश्वकार्मा जी सुने हैं वो है माग का मिस्तरी क्योंकि वो सुंदर से घर बना दिया उसी चमतकार से उसी पुन्य से विश्यकर्म जी को ऐसा काम कर सकता है कभी किसी को सोच भी नहीं सकता इसलिए उनको विश्यकर्म विश्यकर्म मतलब ने विश्यकर्म नहीं आस्चरे काम करने वाला आस्चर काम करने वाला कनान से उसको विश्व करमा माना जाता है विश्व करमा तो ये साथ गुन देखिए पहला गुन है इंदर जी का माग का मरने दम तक ये माग अपना माँ पिता जी को सेवा किया है कब तक? मरने दम तक मा एवां पिता जी को पुरा प्यार किया कान पान रहें सेंट सारे विवस्ता बना दिया आज कल देखिए आप लोग का मामी पाप आप लोगों कहता होता पढ़ाई करो पढ़ाई करो कहता है ना पढ़ाई करो लेकिन पढ़ाई से पढ़ाई तो बहुत जरूरी है मगर पढ़ाई से इंसान सुधर जाता है क्या नहीं सुधरता है देखिए साइध आप लोगों का मामी पाप आप लोगों का दादा दादी को सेवा नहीं करता होगा बहुत सार घर पेसा है ना दादी दादा का नानी नाना का सेवा नहीं होता है वैसा है आप लोग भी बड़ा होने के बार लेकिन ज्ञान सुनने से समझ में आता है मरने दम तक क्या करना चाहिए किन को अपना मा एवां पिता जी को ये किसका गुन था माग का इंद्रजे का दुस्न गुन है अपना मरने दम तक बड़े बुडे लोगों को गुरु लोगों को आदर सत्कार सम्मान गावरो करता था कोन ये माग इंद्र मरने दम तक बड़े बुडे लोगों को और गुरु लोगों को आदर सत्कार सम्मान गावरो करता था. इसका मतलब क्लास का टीचर लोग को गाली दे रहा था? क्लास का टीचर को मजा कुड़ा रहा था? अपना टीचर गुरु लोग से मजा कर रहा था? या तो फिर टीचर गुरु लोग को उन लोग के साथ लडाए कर रहा था? नहीं दूर से आना देखने के बाद अपना क्लास टीचर या गुरू तुरांट कुरसी से कड़ा होता है जामीन में बेटा है तो कड़ा होता है जाके पैर चूता है इज़त, सत्कार, सम्मान और अपना बड़े कोई मामू, मौसी, नानी, नाना, दादी, दादा पुरांट कड़ा होता है आ नानी, आईए, बैठिए कभी मा, पिताजी, जैसा नानी, नाना जैसा बड़े-बड़े लोग नीच बैठते समय वो कभी उपर बैठता था क्या? नहीं बैठता था इज़त कर रहा था आते समय नमन कर रहा था ये दूसरा गुन तीसरा गुन है ये माग हमेशा काठोर बात नहीं बोला गाली गाली, काठोर बात नहीं बोला हमेशा प्यार से बात किया प्रेम से बात किया दूसरों के साथ बहुत लगाउ से बात किया है प्रेम से आप लोग ऐसा बात करते हैं क्या आप लोग गाली देते हैं मेरे कहले संडी स्कूल का बात चलो तो प्रेम से बात करना पड़ेगा है ना ये तिसरा गुन चोता गुन है ये माग मरने दम तक खबी चुगली नहीं किया चुगली मतलब दुसरों को लडवाने के लिए और किसी के पास जा करेके क्रोधी मान से चुगली करता है ऐसा चुगली खबी नहीं किया ये माग नहीं किया देख लिए फारिवार में फारिवार में जो लोग अलग हो गया तो तुरांत वो लोग मिला आता है मा पिता जी बच्चा लोग से अलग हो गया तो खेस तो दिमाग लगा के सरीर से नहीं बुद्धी से काम करके उन दोनों को मिलाता है आप लोग भी ऐसे करना चाहिए आप लोग का घर में भी मा पिता जी अलग हो गया तो दिमाग लागा के बुद्धी से कुछ करके दोनों मिलाना चाहिए अगर कोई आपका क्लास में कोई बच्चा टीचर से नराज है तो उसी बच्चा को बहुत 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 समझा के समझा के बुद्धी इस्तमाल करके टीचर के उपर जो कुछ क्रोधी है वो क्या करना चाहिए हटाना चाहिए और आपके कितना गुन बताया चार पंचमा है ये इंद्र गहर में रहते समय लो भी मन से नहीं रहा अगर कोई भी कुछ मांग के आ गया तो देता है बहुत कुछ नहीं दे पाता है फिर भी तोड़ा भी देता है का भी लो भी नहीं है आप लो भी ऐसा है क्या कोई कुछ मांग लिया तो लो भी रहता है देता भी है वो भी नहीं देता भी नहीं लो भी नहीं तो दोनों क्या फरक है देना चाहिए अगवान बुत ने बताया, ये माग मरने दम तक सिर्फ सत्य बोला है, जूट बोल दिया है, जूट बोला ही नहीं, सत्य ही बोल दिया, आज कल आपको स्कूल में कोई दंड मिलेगा तो तुरांत जूट बोलता है बहुत सारे लोग है न, आप लोग मत बोलिए, शरम की बात ह दियान करने वाल लोग जूट बोलेगा तो कुछ दियान करता है हिम्मत के लिए, दियान करते करते जूट बोलेगा तो दियान करने का मतलब नहीं है अभी कितना बताया? चज्ब सात्मा है यह इंद्र कभी कुरोध नहीं किया गुस्सा नहीं किया कभी-कभी यह इंद्र इंद्र अपना रहने के लिए जगा बनाता है मामी पापा को घर बना दिया दूसर लोग कहा करें कि घर कब ज़स करता है क्या करना पड़ेगा इंद्र क्या करता है उसी जगा चोड़ के दूसर जगा अपना घर बनाता है दूसर जगा घर बनाने के बाद उसी जगा भी आकर खबजा करता है खबजा कर एक उन लोग रहता है हम लोग रहेंगे इसी गर पे इंद्र बोलता है ठीक आप लोग रहें तो और एक घर बनाता है महिनत करके अगर आप लोगों को इसे कुछ हो गया तो आप लोगों बच्चे आप लोगों मामी पापा को इसे कुछ हो गया तो मामी पापा घर लूटने के लिए कोई आ गया तो कोट में जाके केस करके लड़ाए करके तालवार उटा के गांगान उटा के तोप उटा के उटाने वाले सब कुछ उटा के रहता है आओ एक बाल भी बचन नहीं दूगा तेरे को इसका मतलब वर्तवान के लोग माघ से ग्यादा कितना दूर है ना लेकिन आप लोगों को माघ जैसे बन साकता है इसका मतलब अपना गहरदान देना है नहीं आप लोगों को इन में से प्रोड़ा भी गुन अपना सकता है क्रोध नहीं करिए किसी को किसी के उपर गुसा मत करिए पहला आप कितना गुन बताया साथ गुन ये साथ गुन ये साथ गुन किन के पास था माग यानि की इंदर जी के पास था ये गुन के साथ इंदर जी बन गया है इसके बाद बगवान बुते सुंदर गाता बताए देहां से सुनिए आप्प मादेन मगवा देवानं सिप्ठतं गतो आप्प मादं पसंसंती बगवान बुते ने बताया निरंतर ये मागने पुन्य करके अप्प माद होके देवताओं का मुखिया बन गया उसी प्रकार बुद्धिमान लो ज्ञानि लो हमेशा निरंतर पुन्य करके अप्रमाद होने के लिए कोशिश करते अप्रमाद मतलब क्या है दो शाब्दा आप लोग को आज हम बता देंगे प्रमाद अप्रमाद पहला क्या है प्रमाद क्या है प्रमाद मतलब पाप प्रमाद करता है मतलब पाप करता है प्रमाद पाप करने वाई लोग प्रमाध हो जाता है यान कि पाप में लाठक जाता है अप्रमाध मतलब पुन्य आप लोग अप्रमाध होना चाहिए या प्रमाध होना चाहिए अप्रमाध होना चाहिए प्रमाध नहीं ऐसे हो गया तो आप लोग को आराम से रह सकता है बहुत पुन्य कर सकता है इसलिए आप लोग ये बात को ध्यान से याद रखे अब ये एक बात है आप लोग बात नहीं करना चाहिए बात करेगा तो प्रोब्लम है अच्छा हम एक बात बता देंगे हम आपको कहते हैं बात नहीं करनी के लिए ठीक है? फिर भी एक बच्चा कुछ काम पर बात करेंगे तो फिर और एक बच्चा और एक जगा से बात करेंगे तो फिर आंते में सिर्फ बात सुनाई देता है इसलिए आप लोग दम सांत रहना चाहिए जल्दी चाहिए लेके आई आप लोग एक बार खड़ा हो जाए चिल्दान नहीं ये आश्रम में घर नहीं आप लोग